नमस्कार, OM TAT SAT में आपका पुनः स्वागत है। Guru Divas के शुभ अवसर पर मैं आज आपको उपनिषद के एक कथा के बारे में सुनाने जा रही हूँ, जिस कथा को मैंने हमारे विशिष्ट साहित्यिक मनोज दास की एक पुस्तक से पढ़ी थी। यह कथा ऋषि याज्ञवल्क्य और राजर्षि जनक के बीच की बातचीत है। एक बार राजर्षि जनक ने ऋषि याज्ञवल्क्य जी से पूछा कि मनुष्य को आलोक कौन दिखाता है? तभी ऋषिवर ने उत्तर दिया, मनुष्य को आलोक सूर्य देवता ही दिखाते हैं, जिसकी सहायता से मनुष्य अपना सारा कार्य कर सकता है। तभी राजर्षि ने पूछा, ऋषिवर, अगर सूर्यदेव नहीं है तब मनुष्य को कौन आलोक दिखाएगा? तभी ऋषिवर ने बताया, तब चंद्रमा की सहायता से मनुष्य अपना कार्य करेगा। राजर्षि ने फिर से पूछा, अगर सूर्यदेव नहीं है, चंद्रमा नहीं है, तब मनुष्य को कौन आलोक दिखाएगा? फिर ऋषिवर ने कहा, तब मनुष्य अग्नि देवता की सहायता से अपना कार्य करेगा। फिर राजर्षि ने प्रश्न किया, अगर सूर्यदेव नहीं है, चंद्रमा नहीं है, अग्निदेव भी नहीं है, तब मनुष्य को कौन आलोक दिखाएगा? फिर ऋषिवर ने कहा, तब मनुष्य अपने वाक शक्ति की सहायता से अपना सारा कार्य निभाएगा। फिर राजर्षि ने प्रश्न किया, ऋषिवर, अगर सूर्यदेव नहीं है, चंद्रमा नहीं है, अग्नि देवता भी नहीं है, वाक शक्ति विलुप्त हो जाए, तब मनुष्य को कौन आलोक दिखाएगा? तब ऋषिवर ने कहा, तब मनुष्य को आलोक अपनी आत्मा ही दिखाएगा, जिसकी सहायता से मनुष्य अपना सारा कार्य निभाएगा। इसी प्रकार ऋषिवर और राजर्षि के बीच की बातचीत की परिसमाप्ति हो गई। इस कथा का यह तात्पर्य है, जब आपका कोई गुरु नहीं होता है, आपको दिशा दिखाने वाला कोई नहीं होता है, तब आपकी आत्मा ही आपका गुरु बन जाता है। वही आपको दिशा दिखाता है, सही गलत का फैसला करवाता है। लेकिन इस आत्मा का आवाज़ को उपलब्धि करने के लिए आपको एक स्थूल रूप से सूक्ष्म रूप की ओर गति करना पड़ेगा। इसी प्रयास को जारी रखिए और अपने जीवन को सफल बनाइए। तब तक के लिए धन्यवाद।